So hello my dear friends and my dear students, once again most welcome all of you in the second part of our chapter The_Tiger_King. तो हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट जो है हमारे चैप्टर का पढ़ा था, उसके अंदर बहुत सारे हमने जादू और चमत्कार भी देखे। एक सनकी राजा को देखा है जो एक तरह के अपने रिजोल्यूशन को अपने साथ में लेकर के चल रहा है, एक संकल्प को पूरा करने के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर करने तक को भी तैयार हो गया है। एक ऐसे राजा को हम वहाँ पर देख रहे हैं, एक ऐसे ही राजा की कहानी हम लोग पढ़ रहे हैं। तो फटाफट से एक बार समरी रिवाइज कर लेते हैं कि अब तक हमने क्या देखा और उसके बाद में आगे का चैप्टर अभी हम शुरू करेंगे। ठीक है गाइस, तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर स्टोरी टेलर जो है पहले स्टार्टिंग के अंदर बहुत सस्पेंस बनाने की कोशिश करता है कि वो कहता है कि भाई जो जैसी कहानी है मैं बिल्कुल वैसे ही बताऊंगा, थोड़ी भी बढ़ा चढ़ा कर नहीं बताऊंगा। और अगर कहानी सुनने के बाद आप लोगों की इच्छा होती है कि आप टाइगर किंग से आमने सामने मिलना चाहते हैं तो आप नहीं मिल पाएंगे क्योंकि वे अब जीवित नहीं है, उनकी मृत्यु हो चुकी है। उसके बाद में उनके जन्म के समय का दृश्य दिखाया जाता है जहां पर एस्ट्रोलॉजर जो है भविष्यवाणी करते हैं कि एक ना एक दिन इस बच्चे की मृत्यु हो जाएगी। उस पर वो बच्चा कहता है कि मरना तो सभी को है, अगर आप ये बता पाएँ कि मृत्यु कैसे होगी या उसका कारण क्या होगा तो हमारे लिए थोड़ा सा फ़ायदेमंद होगा। इस पर एस्ट्रोलॉजर उसे बताते हैं कि उसका जो जन्म हुआ है वो वृषभ राशि में हुआ है, तो शेर से यानी सिंह से उसे खतरा है। और उसके बाद में वो गुर्रा कर कहता है कि चलो अब इसकी चिंता शेरों को करने दो, मुझे इसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बचपन उसका सामान्य राजकुमारों की तरह बीतता है। अंग्रेज़ी गाय का दूध पीते हुए अंग्रेज़ी नैनी के पास में वो पलता बढ़ता है, इंग्लिश मैन से वो इंग्लिश सीखता है। इसी तरीके से वो 20 साल का हो जाता है। जब वो 20 साल का होता है और उसके बाद में पूरा साम्राज्य उसे सौंप दिया जाता है और आसपास रूमर्स फैलने लगते हैं, बातें होने लगती है उसी भविष्यवाणी के बारे में, तो वही बातें राजा के कान तक भी पहुंचती है और वह तय करता है कि पहले वो शेर मारेगा, उसके बाद बाकी के काम करेगा। और यहाँ पर क्या होता है कि वो जाता है शिकार पर, एक शेर मार देता है और उसे अपने राज ज्योतिषी के पास भिजवा देता है, ये दिखाने के लिए कि देखो शेर मुझे नहीं मार पाया, मैंने शेर को मार डाला। ये दिखाने के लिए जब उनके पास भेजता है तो बताते हैं कि बिल्कुल 99 शेर आप ऐसे ही मार सकते हैं, लेकिन 100वां शेर मारने में खतरा है। ऐसा कह करके वे उसको और ज़्यादा स्ट्रांगली प्रवोक करते हैं कि वो आगे जा कर के और, अ, अपना जीवन जो है वो टाइगर से बचकर निकाले। लेकिन वो उसे उल्टा ही ले लेता है और साथ में शपथ लेता है कि वो 100 शेर मारेगा, उसके बाद ही राजपाट के दूसरे मैटर में पार्टिसिपेट करेगा।
बहुत जल्दी से, बहुत तेज़ी से वो शेरों को मारना शुरू कर देता है। पूरे राज्य में प्रतिबंध लगा दिया जाता है कि राजा के अलावा और कोई भी शेरों का शिकार करना कर नहीं सकता, उन सबके लिए प्रतिबंधित है। अगर कोई करते हुए पाया जाता है तो उसकी सारी धन संपत्ति जब्त कर ली जाएगी। उसी के साथ में एक ब्रिटिश ऑफिसर जो दुरई होता है वो रिक्वेस्ट राजा के पास भेजता है कि मैं आपके यहाँ पे शेर का शिकार करना चाहता हूँ प्रतिबंधपुरम में, लेकिन राजा उसे मना कर देता है और फिर उसके थ्रोन को, उसके राज्य को खतरा होता है, जिसे बचाने के लिए, अपने राज्य की रक्षा करने के लिए वो वहाँ पर क्या करता है, दुरई सानी को कुछ अंगूठियाँ भेजता है, जो हमने देखा कि 50 अंगूठियाँ भेजता है कि कुछ एक चुन लेगी अपने हिसाब से, एक आधी रख लेगी, बाकी भिजवा देगी, वो सारी ही रख करके एक thank you का नोट जो है वो राजा को रिटर्न कर देती है। अगले दिन 3 लाख का उन्हें भुगतान करना होता है और 3 लाख लगने पर भी राजा खुश है क्योंकि वह किसी भी प्रकार से हो सके अपने राज्य की सुरक्षा अंग्रेज़ों से कर पाए। तो इस तरह से हम लोगों ने स्टोरी देखी। अब आगे देखते हैं इस स्टोरी के अंदर आगे क्या होता है। मैंने लास्ट टाइम बताया था कि इस स्टोरी के अंदर दो बहुत ही शानदार कन्वर्जेशंस आने वाली है। एक कन्वर्जेशन जो है वो तो दीवान और राजा के बीच में होगी, सेकंड जो है वो सबसे लास्ट वाली कन्वर्जेशन है, उस कन्वर्जेशन को भी हम लोग एंजॉय करेंगे। ठीक है, चलिए गाइस, तो बिना किसी देर के, without any delay, let's start our fourth part. The Maharaja's tiger hunt continued to be highly successful, यानी कि बहुत ही सफलतापूर्वक राजा की जो टाइगर हंटिंग थी, यानी कि जो शेरों को मारने का काम था वो चलता रहा बहुत ही उच्च सफलता के साथ। Within 10 years he was able to kill 70 tigers. 10 साल के अंदर उन्होंने 70 शेर यानी 70 टाइगर मार गिराए। एंड then, और तभी, and unforeseen hurdle brought his mission to end to a standstill. और उसी के बाद में एक ऐसी बाधा जिसके बारे में पहले नहीं सोचा गया था, अनफोर्सीन थी, जिसके बारे में आगे ऐसा होगा ऐसा विचार नहीं किया गया था, वो बीच में आ गई, जिससे उनका उद्देश्य, उनका मिशन जो है वो बिल्कुल स्थिर हो गया, यानी कि अब 70 टाइगर के बाद आगे नहीं बढ़ पा रहा था। The tiger population become extinct in the forest of Pratibandhapuram, यानी कि शेरों की जो तादाद थी, जनसंख्या थी, वो बिल्कुल लुप्त होने लग गई थी, बिल्कुल गायब शून्य होने लग गई थी प्रतिबंधपुरम के जंगलों के अंदर। यानी प्रतिबंधपुरम के जंगलों में अब शेर नहीं बचे थे, उसे शेर नहीं मिल रहे थे शिकार करने के लिए। Who knows whether the tigers practised birth control, क्या पता शेरों ने शायद बर्थ कंट्रोल तो ट्राई नहीं कर लिया हो कि अब शायद वो शेर जो हैं बच्चों को जन्म ही ना दे रहे हों। और कमिटेड हाराकिरी, या फिर अपमान से बचने के लिए, राजा के हाथों मारे जाने के अपमान से बचने के लिए सबने साथ मिलकर के कहीं आत्महत्या तो नहीं कर ली, और simply run away from the state, या फिर राज्य से भागकर दूसरे राज्य में चले गए हों, because they desired to be shot by British hands alone, क्योंकि उनकी इच्छा शायद ब्रिटिशर्स के हाथों ही मारे जाने की हो। तो ऐसा वो विचार करने लगा कि क्या बात है भाई, प्रतिबंधपुरम के जंगल में शेर क्यों नहीं है। बर्थ कंट्रोल कर लिया है, हाराकिरी यानी कि आ, एक कॉमन सुसाइड कर लिया है, सबने मिलकर के एक सुसाइड कर लिया है, या फिर स्टेट से भाग गए हैं क्योंकि वो ब्रिटिश ऑफिसर्स के हाथों मारे जाने चाहते हैं, हमारे हाथों नहीं। One day the Maharaja sent for the Diwan. एक दिन महाराजा ने दीवान को बुलावा भेजा, उसे बुलवाया। Diwan Sahib, aren't you aware of the fact that thirty tigers still remain to be shot down by this gun of mine? क्या आपको पता नहीं है अभी भी तीस शेर बाकी हैं जो मेरी इस बंदूक के द्वारा मारे जाने हैं, यानी कि अभी भी तीस शेर मुझे और चाहिए जिन्हें मैं मार सकूं। क्योंकि राजा की वो कितनी की थी, तो राजा ने वो ली थी हंड्रेड टाइगर्स मारने की, और अभी तक राजा ने कितने मारे हैं, सेवेंटी टाइगर्स मारे हैं। तो वो कहते हैं कि आपको अभी नहीं पता कि मेरी इस बंदूक से अभी तीस और शेर मरना बाकी हैं। आस्क्ड ब्रेडिशिंग his gun, उसने अपनी गन को हवा में लहराते हुए पूछा या उसे दिखाते हुए पूछा कि मेरी इस गन से अभी भी तीस शेर मारे जाना बाकी हैं, ऐसा वो पूछता है। शडरिंग, डर से कांपते हुए, आक्रामक रूप से, at the sight of the gun, gun को अपनी ओर देख करके। कौन कांप रहा है? दीवान कांप रहा है। तो दीवान जब गन को अपनी ओर देखता है या गन का जब दृश्य देखता है तो कांपते हुए कहता है, the Diwan cried, गिड़गिड़ाते हुए कहता है, your majesty I am not a tiger. महाराज मैं कोई शेर नहीं हूँ। ये बंदूक मुझे क्यों दिखा रहे हो महाराज, इसको कहीं और दिखाओ, क्योंकि मैं कोई शेर नहीं हूँ। Which idiot would call you a tiger, कौन बेवकूफ़ तुम्हें शेर कह रहा है, तुम बिल्कुल भी शेर नहीं हो। No and I am not a gun. फिर दीवान कहता है कि मैं शेर भी नहीं हूँ और मैं गन भी नहीं हूँ। अगर आपको तीस और मारने हैं तो जाओ और मारो, मुझे क्या बता रहे हो यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है कि ना तो मैं शेर हूँ ना ही मैं गन हूँ। तो गन आपको चाहिए मारने के लिए, वो आपके पास पहले ही पड़ी है। शेर आपको मारने हैं तो आप जाकर मार सकते हैं। You are neither tiger nor gun. Diwan Sahib, I summoned you here for a different purpose. ना तो आप शेर हैं ना ही आप गन हैं, लेकिन दीवान साहिब मैंने आपको यहाँ आज एक किसी अन्य उद्देश्य से बुलाया है, मेरा कोई दूसरा कारण है जिस वजह से मैंने आपको यहाँ बुलाया है। I have decided to get married, मैंने शादी करने का निर्णय लिया है, कि मैंने निर्णय लिया है मैं अब शादी करना चाहता हूँ। At the age of thirty आप मान सकते हैं कि तीस साल की आयु में राजा वहाँ पे कहते हैं कि मुझे शादी करनी है। The Diwan began to bubble, और दीवान जो है हड़बड़ा कर बोलना शुरू करता है, इवन मोर, और ज़्यादा घबराहट के साथ। Your majesty Maharaj, I have two wives already, if I marry you, महाराज मेरी पहले ही दो पत्नियां हैं, अगर मैं आपसे शादी कर लूँगा तो।
ऐसा वो बड़बड़ाते हुए, ऐसा वो गिड़गिड़ाते हुए कहता है कि महाराज मुझे बख्श दो, मेरी पहले ही दो वाइफ्स हैं, ठीक है, अगर मैं आपसे शादी करूंगा तो क्या होगा। डोंट टॉक नॉनसेंस, राजा कहता है बकवास मत करो। Why should I marry you, मैं तुमसे क्यों शादी करूंगा। What I want is a tiger, मुझे बस एक शेर चाहिए, लेकिन मुझे एक शेर बोलता है, उतने में ही उसकी बात को काट दिया जाता है, आगे ट्रिपल डॉट है, यानी कि उसकी बात पूरी नहीं हुई। Your majesty Maharaj, please think it over, कृपया इसके बारे में एक बार और सोच लीजिए। Your were married to the sword, आपके जो पूर्वज थे उन्होंने किससे शादी की थी, अपनी तलवार से शादी की थी। If you like, अगर आपको पसंद हो, मैरी the gun, तो आप अपनी बंदूक से शादी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि पुर-, पुराने ज़माने में जब कोई राजा या जब कोई सैनिक या जब कोई सेनापति अपना पूरा का पूरा जीवन अपने राज्य को समर्पित कर देता था, तो उस समय में वो अपनी स्वॉर्ड से, अपनी तलवार से ही शादी कर लिया करते थे, ठीक है। वो किसी मनुष्य से शादी नहीं करते थे, है ना, किसी फीमेल से शादी नहीं करते थे। तो आपको अगर पसंद हो तो अपनी बंदूक से शादी कर लो, तलवार से मत करो। If you like marry the gun, a tiger king is more than enough, यानी एक टाइगर किंग को संभालना ही इतना भारी है, पर्याप्त या आवश्यकता से अधिक हो आप पहले ही। फॉर this state, इस राज्य के लिए। It does not need a tiger queen as well, और इसे टाइगर क्वीन की आवश्यकता नहीं है। यानी यहाँ पे दीवान क्या मिसअंडरस्टूड कर रहा है कि वो किसी शेरनी से शादी करना चाहता है, टाइग्रेस से शादी करना चाहता है। इस पे देखिए क्या, अ, रिएक्शन रहता है। The Maharaja gave a loud crack of laughter, यानी कि इस पर महाराजा जो हैं वो ठा, अ, ठहाका लगा करके हंसते हैं और कहते हैं I am not thinking of marry either a tiger और a gun but a girl from the ranks of human being. यहाँ पे क्या कहता है कि ना तो मैं टाइगर से शादी करने की सोच रहा हूँ, ना ही मैं गन से शादी करने की सोच रहा हूँ, बल्कि मैं एक लड़की से शादी करने की सोच रहा हूँ जो मनुष्य प्रजाति की हो। First you may draw up statistics of tiger populations in the different native states. पहले तो तुम ये आंकड़ों का पता लगाओ कि हमारे यहाँ पर भारत में जितने भी आसपास के राज्य हैं वहां पर सबसे ज़्यादा टाइगर पॉपुलेशन यानी शेरों की संख्या सर्वाधिक कहाँ पर है। नेक्स्ट you may investigate, और उसके बाद में तुम ये पता लगाओ if there is a girl I can marry in the royal family और a state with a large and a state with a large tiger population. उसके बाद में तुम ये इन्वेस्टिगेट करो, ये पता लगाओ कि क्या उनमें से कोई राज्य ऐसा है जहां पर एक राजकुमारी हो जिससे मैं शादी कर सकूं, जो रॉयल फैमिली से बिलोंग करती हो।
लेकिन ऐसे राज्य की राजकुमारी ढूंढना जहां पर शेरों की तादाद बहुत ज़्यादा हो या टाइगर पॉपुलेशन जो है वो बहुत बड़ी हो। ठीक है, तो इसके लिए महाराज ने उसे बुलाया था। ये एक फनी कन्वर्सेशन है दीवान और महाराज के बीच में। तो दीवान जो है फॉलोड his order, और दीवान उनके ऑर्डर्स को फॉलो करता है, उनके आदेश को मानता है। He found the right girl from a state which possessed a large number of tigers. उसे एक ऐसे राज्य के बारे में पता चलता है जहां पर शेरों की संख्या बहुत अधिक है और उसे एक बिल्कुल सही लड़की अपने राजकुमार के लिए या अपने महाराज के लिए वहां पर मिल जाती है। महाराजा जंग जंग बहादुर किल्ड फाइव और six tiger each time he visited his father in law. यानी जब भी अपने ससुर से मिलने अपने ससुराल जाते हैं जंग जंग बहादुर, वो हर बार पाँच छः पाँच छः टाइगर मारकर आ जाते हैं। इन this manner, और इस तरीके से 99 tigers skin adorned in the walls of the reception hall. इस तरह से निन्यानवे मरे हुए शेरों की जो स्किन है, यानी उनकी जो चमड़ी है, उसको आप लोगों ने देखा होगा कि, अ, कई मूवीज़ वगैरह के अंदर दिखाते हैं, ऐसे ज़मीन पे बिछा के रखते हैं और आगे फेस शेर का खुला रहता है। तो उनके रिसेप्शन हॉल में यानी पूछताछ कक्ष में जो म-, अ, महल का सबसे पहला एंट्री गेट होता है, वहाँ पर पूरे के पूरे कमरे में निन्यानवे शेरों की जो स्किन है उसे सजाया गया था। इन the Pratibandhapuram palace, जो कि प्रतिबंधपुरम पैलेस में था। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखिए इसमें the the Maharaja's anxiety reached a fever pitch, यानी कि महाराज की जो चिंता है अब वो अपनी चरम सीमा पर पहुंच गई थी। When there remained just one tiger to achieve, जब उनकी शताब्दी पूरी होने में, उनका सॉरी शतक पूरा होने में, उनकी हंड्रेड पूरी होने में कितना टाइगर बच रहा था, केवल एक टाइगर शेष बच रहा था। His tally of a hundred, जिससे उनका सौ का जो आंकड़ा है वो पार हो सके। He had this one thought during the day and the same dream at night. वो दिन भर केवल इसी बारे में विचार करते रहते थे और रात में भी इसी के सपने देखते रहते थे कि कब मैं अपना सौवां टाइगर मारूंगा। By this time the tiger, the the tiger farms had run dry even in his father in law's kingdom. अभी का जो समय था उसमें टाइगर फार्म्स जो हैं बिल्कुल ड्राई हो गए थे, यानी कि जीरो टाइगर बचे थे उसके ससुराल में भी या उसके ससुर जी का जो राज्य है उसमें भी। It become impossible to locate tigers anywhere, कहीं भी टाइगर को ढूंढ पाना असंभव हो गया था, कहीं पर भी उसका पता नहीं लग रहा था। Yet only one more was needed, जबकि केवल एक और टाइगर की आवश्यकता थी, एक से अधिक टाइगर की आवश्यकता नहीं थी। आगे देखिए वो क्या कहता है।
If he could kill just that one single beast, अगर बस एक इकलौता बीस्ट और मार सके, एक जानवर और मार सके, एक शेर और मार सके, the Maharaja would have no fear left, तो महाराजा को अपने जीवन में कोई भी भय या कोई भी डर बाकी नहीं रहेगा। He could give up tiger hunting all together, यानी कि वो शेरों को मारने का जो काम है, टाइगर हंटिंग जो है, उसको पूरी तरह से हमेशा के लिए छोड़ देगा। But he had to be extremely careful with that last tiger, लेकिन उसे उस अंतिम टाइगर के साथ अत्यधिक सतर्कता से रहना बहुत ज़रूरी था, बहुत ही केयरफुल होकर के रहना ज़रूरी था। What had the last, sorry, what had the late chief astrologer said, क्योंकि जो लेट एस्ट्रोलॉजर है, लेट क्यों लगाया गया है, क्योंकि अब उस एस्ट्रोलॉजर की मृत्यु हो चुकी है। स्वाभाविक रूप से ही अपनी आयु पूरी करके वो एस्ट्रोलॉजर जो हैं वो अपने परम धाम को जा चुके हैं। तो लेट चीफ एस्ट्रोलॉजर जो है उन्होंने क्या कहा था, even after killing 99 tigers the Maharaja should beware of the hundred tiger, यानी कि 99 टाइगर मारने के बाद भी राजा को 100वें टाइगर को मारते समय सावधानी रखनी होगी या 100वें टाइगर से सावधान रहना होगा। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि 100वें टाइगर को मारते वक्त नहीं, 100वें टाइगर से उन्हें सावधान रहना होगा। ट्रू इनफ, वास्तविकता भी थी। The tiger was a savage beast, क्योंकि टाइगर एक तरह का जंगली जानवर है आफ्टर ऑल, आखिरकार उसका भरोसा थोड़ी किया जा सकता है कि आप, अ, टहलते वहलते चले गए टाइगर के सामने कि आओ तुम्हें मारूं, हैं, अगर तुम उसे नहीं मार पाए तो वो तुम्हारा नाश्ता ज़रूर करेगा, तो उससे तो संभल के रहने की ज़रूरत है। One had to be wary of it, यानी किसी को भी इसके बारे में सतर्कता रखनी चाहिए। But where was the hundred tiger to be found, लेकिन ये सौवा टाइगर मिलेगा कहाँ? It seemed easier to find tiger's milk than a live, uh, tiger, यानी कि कहते हैं कि शेरनी का दूध मिलना आसान हो गया था जिंदा शेर मिलने के स्थान पे, यानी कि जिंदा जानवर अब बचे ही नहीं थे, उनको पूरी तरीके से एक्सटिंक्ट कर दिया गया था। Thus the Maharaja was sunk in gloom, इस तरीके से महाराजा जो है वो दुख में डूब गए। But soon came the happy news which was dispelled that gloom, लेकिन तभी जल्द से ही एक खुश खबरी वहाँ पर आई जिसने राजा के उस दुख को पूरी तरीके से दूर कर दिया। इन his own state, उसके खुद के राज्य में, sheep began to disappear frequently from a hill side village, यानी कि पहाड़ी की तलहटी में बसे हुए एक गाँव से अचानक भेड़ें गायब होने की खबर वहाँ पर आई थी। यानी कि भेड़ें जो हैं चरने जाती हैं और वापस नहीं आती हैं, इस तरह की एक खबर, इस तरह की एक सूचना राजा तक पहुँची। It was first एंसरटेन्ड यानी कि सबसे पहले इसे सुनिश्चित किया गया that this was not the work of Khader Mem Saheb या वीरासामी नेकर, यानी कि ये काम जो है ये खादर मेम साहिब का या वीरासामी नेकर का तो नहीं है। बहुत फेम्ड, क्योंकि दोनों प्रसिद्ध थे, for their ability to swallow sheep whole, कि पूरी की पूरी भेड़ अकेले ही खा जाते थे। दोनों की इतनी दहशत थी या दोनों की इस बारे में प्रसिद्धि थी कि पूरी भेड़ ही खा जाते हैं। श्योरली, निश्चित तौर पर, a tiger was at work, यानी कि एक शेर अपने काम पर लगा हुआ है शिकार करने में। The villagers ran to inform the Maharaja, और विलेजर्स जो हैं वो भागते भागते जाकर के महाराजा को ये सूचना देते हैं, इन्फॉर्म करते हैं। The Maharaja announced, और महाराजा जो है घोषणा करते हैं, a 3 years exemptions for all taxes for that village and set out on the hunt at once, यानी कि 3 साल तक उन्हें भूमि कर, यानी कि लैंड टैक्स जो वो पे करते थे उसमें कोई भी टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है अगले 3 साल तक, क्योंकि राजा उनसे बहुत खुश थे और अपने 100वें टाइगर को मारने में, क्योंकि उस गांव ने उनकी मदद की थी, तो उन्होंने कहा कि अगली 3 सालों तक आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है इस गांव को, और तुरंत ही वो शिकार करने के लिए निकल गए कि सौवा शिकार, सौवे शेर का शिकार अब मैं करूंगा। The tiger was not easily found, tiger आसानी से नहीं मिला। It seemed as if had want only hid itself in order to flout the Maharaja's will, यानी कि ऐसा लग रहा था, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो केवल इसीलिए छुपे रहना चाहता है क्योंकि वो महाराज की जो इच्छा है उसे पूरी नहीं होने देना चाहता। यानी कि जैसे महाराज जिद ठान के बैठे थे 100 मार के रखूंगा, वैसे ही इस 100वें टाइगर ने भी जिद ठान ली कि मैं छुपा ही रहूंगा, निकलूंगा ही नहीं अपने घर से बाहर, देखता हूं मैं नहीं निकलूंगा तो राजा कैसे मारेगा। तो उसने भी राजा की इच्छा को पूरा ना होने देने के लिए जैसे छुपने का फैसला कर लिया हो। The Maharaja was equally determined, he refused to leave the forest until the tiger was found. महाराजा भी बिल्कुल समान रूप से दृढ़ निश्चयी थे, उन्होंने पूरी तरह से मना कर दिया कि वो जंगल छोड़कर तब तक नहीं जाएंगे जब तक कि वो टाइगर मिल नहीं जाता और वो उसे मार नहीं देते। एज the days pass, जैसे जैसे दिन गुजरते चले गए, the Maharaja's fury, महाराजा का जो गुस्सा है, एंड ऑब्स्टिनेसी, और उनका हट जो है, माउंटेड अलार्मिंगली, खतरनाक रूप से बढ़ने लगा। यानी कि अब जब तक वो शांत बैठे थे तब तक शांत बैठे थे, 2 दिन, 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन हो गए, मिल जाएगा, मिल जाएगा, मिल जाएगा, लेकिन अब जब नहीं मिल रहा तो उनका जो धैर्य है वो एग्जॉस्ट हो रहा है, उनका धैर्य टूट रहा है और अब उनका गुस्सा जो है खतरनाक रूप से बढ़ रहा था। Many officers lost their jobs, कई सारे कर्मचारियों को उन्होंने नौकरी से निकाल दिया, उन्होंने अपनी नौकरी खो दी। One day when his rage, एक दिन जब उनका गुस्सा वॉज एट इट्स हाई, और अपनी पूरी ऊंचाई पर, अपनी पूरे चरम पर था। The Maharaja called the Diwan and ordered him to double the land taxes. उन्होंने दीवान को बुलाया और कहा कि इस गांव का जो लैंड टैक्स है, भूमि कर है, उसे तुरंत दोगुना कर दो, उसे जस्ट डबल कर दो फटाफट से, अभी का अभी कर दो। The people will become discontent, then our state too will be fall a prey to the Indian National Congress. हमारे जो लोग हैं, हमारे जो राज्य के निवासी हैं, वो इस बात से असंतुष्ट हो जाएंगे महाराज, और उसके बाद में हमारा स्टेट भी, हमारा राज्य भी एक शिकार बन जाएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस का। ये उस समय की बात की जा रही है जब इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो अलग-अलग रियासतों या अलग-अलग राज्यों को जोड़ करके अखंड भारत निर्माण करने का काम कर रही थी। उस समय की बात को रेफरेंस में लिया गया है। हालांकि एक फिक्शन स्टोरी है, काल्पनिक कथा है, लेकिन उस समय को रेफरेंस में लिया गया है कि आप ऐसा करेंगे तो लोग असंतुष्ट हो जाएंगे और इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो हमारी रियासत या हमारे राज्य को भी उठा करके इंडिया में मिला लेंगे। ठीक है, इन that case अगर ऐसा है you may resign, तो आप इस्तीफा दे सकते हैं फ्रॉम your post, अपनी पोस्ट से। सेड the king, king ने कहा, किंग ने सीधी सी बात कही, या तो टैक्स डबल कर दो लैंड टैक्स इनका। तो दीवान ने कहा कि साहब अगर ऐसा करेंगे तो लोग असंतुष्ट हो जाएंगे और फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस के हम लोग शिकारी बन जाएंगे, शिकार बन जाएंगे, सॉरी। और अगर वैसा नहीं करते हैं तो राजा ने कहा तो फिर ठीक है भैया तुम अपनी पोस्ट से इस्तीफा दे दो, कोई दूसरा व्यक्ति आएगा वो ये काम अपने आप कर लेगा, या तो शेर ला के देगा या इस्तीफा ला के देगा, दोनों में से कुछ तो करेगा। ठीक है, the Diwan went home convinced that if the Maharaja did not find the tiger soon, दीवान जो है वो अपने मन में पूरी तरीके से आश्वस्त हो चुका था कि अब भैया कोई टालमटोल नहीं हो सकती, अगर राजा को फाइनल टाइगर जल्द ही नहीं मिलता है the results could be catastrophic, यानी कि उसके जो परिणाम होंगे वो बहुत ही संकट लाने वाले होंगे, यानी कि मुसीबत इतनी आएगी कि फिर संभाले नहीं संभलेगी। He felt life returning to him only when he saw the tiger which had been brought from the People's Park in Madras and kept hidden in his house. उसकी जान में जान तब आई, या जब उसकी सांस में सांस आई, जब उसने देखा कि पीपल्स पार्क मद्रास का जो है वहां से उसने अपने लिए एक टाइगर मंगवाया था जिसे उसने घर में छुपा कर रखा था। तो जैसे ही उस टाइगर पे उसकी नज़र पड़ी वैसे ही उसकी सांस में सांस आया कि चलो भाई ठीक है, अब कुछ तो थोड़ा ठीक होगा। At midnight when the town slept, मध्य रात्रि के समय जब सभी लोग सो रहे थे, इन पीस, शांति में। The Diwan and his aged wife drag the tiger to the car. तो दीवान और उसकी पत्नी जो हैं वो घसीट कर जबरदस्ती उस शेर को कार तक लेकर आए and shoved it into the seat, और उसे सीट पर धकेल के बैठाया। The Diwan himself drove the car straight to the forest where the Maharaja was hunting. और दीवान स्वयं उस कार को चलाकर सीधा जंगल में उस जगह पहुंचा जहां पर महाराजा हंटिंग के लिए गए हुए थे, शिकार के लिए गए हुए थे। When they reached at the forest the tiger launched its satyagraha. यानी कि जैसे ही वो वहां पहुंचे फॉरेस्ट में तो शेर ने वहां सत्याग्रह कर दिया, यानी कि सीट पे बैठा रहा, उसको कहा भाई आजा नीचे उतर जा, वो ना हिले ना डुले ना सुने ना समझे, कुछ जवाब नहीं, कोई रिएक्शन नहीं, ठीक है, जैसे उसने सत्याग्रह कर दिया हो। And refuse to get out of the car, और उसने बिल्कुल अस्वीकृति दिखा दी, मना कर दिया मैं कार से बाहर नहीं आ रहा। बोल के तो मना नहीं करेगा, लेकिन उसको जितने भी प्रयास करे उसे कार से निकालने के, वो कार से बाहर निकलने को तैयार नहीं था। The Diwan was thoroughly exhausted in his efforts to hold the beast out of the car and push it down to the ground. दीवान जो है पूरी तरह से थक गया, थक कर चूर हो गया अपने कोशिशों में, अपने प्रयासों में to hold the beast out of the car, उसे खींच कर, धकेल कर, हाथ जोड़ के, पैर पकड़ के, कैसे भी उसे कार से बाहर निकालने में पूरी तरह से थक कर चूर हो गया। And push it down to the ground, और उसे धकेल के जमीन पर बिठाया गया। ऑन द फॉलोइंग डे, अगले दिन, the same old tiger wandered into the Maharaja's presence and stood as if in humble supplication, Master, what do you, uh, command for me? अगले दिन वही सेम टाइगर, वही बूढ़ा टाइगर जो है वो घूमता फिरता राजा की नज़रों में, राजा की प्रेजेंस में आया और राजा के सामने आकर ऐसे खड़ा हो गया विनम्रता से, जैसे कि वहां पर वो प्रार्थना रूप में कह रहा है या प्रार्थना करते हुए कह रहा है कि महाराज आपका मेरे लिए क्या आदेश है, या आप मेरे लिए क्या आदेश रखते हैं, मेरे लिए जो भी आदेश हो आप मुझे बताइए। घूमता हुआ आया और राजा के सामने आकर के बैठ गया। ठीक है, अब देखते हैं आगे क्या होता है। It was a boundless joy that the Maharaja took carefree aim, sorry, careful aim at the beast. The tiger fell in a crumpled heap. और इससे महाराज को जो है वो अनंत या असीम आनंद मिला, उन्हें बहुत ज़्यादा मज़ा आया। उन्होंने बहुत ही ध्यानपूर्वक उस पर निशाना लगाया, उस जानवर पर, बीस्ट पर, और Tiger fell down crumpled heap, और धड़ाम करते हुए, धड़ाम से एक ढेर की तरह वो गिर गया जैसे ही महाराज ने गोली चलाई। I have killed the hundred tiger, my vow has been fulfilled. मैंने सौवां टाइगर मार दिया और मेरी शपथ या मेरा संकल्प पूरा हुआ। The Maharaja was overcome with elation. महाराजा जो है वो जॉय से, खुशी से भर उठे। Ordering the tiger to be brought to the capital in grand procession. और आदेश दिया गया कि बड़ी सी यात्रा निकालते हुए बड़ी शोभा के साथ इस सौवें टाइगर को हमारे राजमहल में लाया जाए। The Maharaja hastened away in his car, और तेजी से महाराजा जो है वहां से अपनी कार में बैठकर निकल गए। और पीछे क्या आदेश दे दिया कि इसको एक ग्रेट पोजीशन के अंदर, यानी कि एक यात्रा के रूप में इसके शव को हमारे राज्य में लाया जाए, हमारे वहां लाया जाए। आफ्टर the Maharaja left, महाराजा के जाने के बाद the hunters went to take a closer look at the tiger. महाराजा के जाने के बाद में जो हंटर्स थे, जो शिकारी थे, वो शेर को करीब से देखने गए और करीब से उसे ध्यान से देख रहे थे। The tiger looked back at them rolling its eyes in bafflement. और टाइगर ने पलट के उन्हें देख लिया आंख खोल के, जिसमें वो भौचक्का सा हुआ, अपनी आंखों को चारों ओर घुमा रहा था कि ये क्या हुआ, मैं कैसे गिर गया। उनको देख करके, मतलब एक होता है ना कि मैं टाइगर को देख रहा था, वहां तक ठीक है, लेकिन मरे हुए टाइगर ने अचानक से आंख खोल के मुझे वापस देखा। तो यही यहाँ पर हंटर्स के साथ हुआ है कि आंखें घुमाता हुआ भौचक्का सा भ्रम में, और टाइगर भी उनकी तरफ देख रहा था। The man realise that the tiger was not dead. और आदमी ने उसी समय इस बात को अनुमान लगा लिया कि शेर उस गोली से मरा नहीं। The bullet had missed it. और गोली ने अब गोली जो है वो अपना निशाना चूक गई, यानी शेर से चूक गई। It had fainted, और इससे वो बेहोश हो गया। क्यों बेहोश हो गया? From the shock of the bullet whistling past. उसके पास से तेजी से घनघनाती हुई जो गोली निकली, उस गोली की आवाज से और उस गोली के बफरमेंट से वो क्या हुआ, वहां पर विजलिंग से वहां पर क्या हुआ, बेहोश हो गया। The hunters wondered, अब हंटर्स जो है वो विचार करने लगे, सोचने लगे, what they should do, उन्हें क्या करना चाहिए। They decided that the Maharaja must not come to know that he had missed his target, कि महाराजा को ये बात पता नहीं चलनी चाहिए कि उन्होंने अपना टारगेट मिस कर दिया, है ना। क्योंकि एक बात कही जाती है, गलती हमेशा मुनीम की होती है, सेठ की कभी गलती नहीं होती, क्योंकि वो सेठ है। और गलती मुनीम की क्यों होती है? क्योंकि वो मुनीम है। तो भले ही महाराज ने शॉट मारा, और महाराज का जो टारगेट था वो हिट नहीं हुआ, मिस हो गया। लेकिन हम जाकर के अगर महाराज को ये बात बताएँगे ना तो महाराज उल्टा हम पे ही गुस्सा करेंगे या हमें कोई ना कोई दंड दे देंगे। इसलिए महाराज को ये बात पता नहीं चलनी चाहिए कि उन्होंने अपना टारगेट जो है क्या कर दिया है, मिस कर दिया है। If he did, अगर ऐसा करते हैं, they could lose their jobs, तो वो उनकी जॉब खो सकते हैं। One of the hunters took aim from a distance, थोड़ी सी दूरी से एक दूसरे जो शिकारी था दूसरा, उसने थोड़ी सी दूरी से वापस से एम लगाया और वन फुट, केवल एक फुट की दूरी से शॉट The_Tiger, और टाइगर को गोली मार दी। This time he killed it without missing his mark, और इस बार उसने टाइगर को मार डाला बिना अपना निशाना चूके। Then as commanded, जैसा कि आदेश दिया गया था बाय the king, राजा के द्वारा, the dead tiger was taken in procession, उसे बिल्कुल वैसे ही भव्य यात्रा के रूप में ले जाया गया, थ्रू the town, town के मध्य से, एंड बरिड, और उसे दफना दिया गया। A tomb was a tomb was erected over it, और उस पर एक मकबरा बनाया गया, है ना, जहाँ पर जिस जगह पर उस आखिरी शेर को, सौवें शेर को दफनाया गया, उसे ढक करके उसके ऊपर एक मकबरा बना दिया गया, ठीक है। A few days later, the Maharaja's son third birthday was celebrated. कुछ दिनों के बाद, यानी यहाँ पर अब बस tiger, tiger hunting, tiger hunting से रिलेटेड जो कुछ था वो सारी की सारी बातें अब यहाँ पे ख़त्म हो चुकी हैं। महाराज जो हैं वो टाइगर हंटिंग पूरी तरीके से भूल चुके हैं, पूरी तरीके से छोड़ चुके हैं। अब वो अपने बच्चों के साथ, अ, समय व्यतीत करते हैं। अभी उनके बच्चे का थर्ड बर्थडे है, तो अब देखते हैं कि किस तरीके से वो सेलिब्रेट करते हैं और आगे इस चैप्टर में क्या होता है। चलिए let's find out. A few days later the Maharaja's son third birthday was celebrated. कुछ दिनों के बाद महाराजा के बेटे का तीसरा जन्मदिन मनाया गया। Until then the Maharaja had given his entire mind over to the tiger hunting. और इस दौरान महाराजा जो हैं वो पूरी तरीके से अपना ध्यान हटा चुके थे टाइगर हंटिंग से, वो बिल्कुल उसको छोड़ चुके थे। He had had no time to spare for the crown prince. उनके पास कभी भी अतिरिक्त समय नहीं बचा था क्राउन प्रिंस के लिए। But now the king turn his attention to the child. लेकिन महाराजा ने अब अपना पूरा का पूरा ध्यान अपने बच्चों की ओर मोड़ लिया था। He wish to give him some special gift on his birthday. और उनकी इच्छा थी कि अपने बेटे के जन्मदिन पे उसे कोई विशेष तोहफा या विशेष गिफ्ट है उसे दिया जाए उसके जन्मदिन के अवसर पर। He went to the shopping centre in Pratibandhapuram. वो शॉपिंग सेंटर में गए प्रतिबंधपुरम के, जहाँ से उन्हें अपने बच्चे के लिए गिफ्ट लेना था। And searched every stop, uh, shop, और उन्होंने हर शॉप पर जाकर ढूंढा, पता लगाया, but could not find anything suitable. लेकिन कुछ भी उन्हें ऐसा लगा नहीं, उपयुक्त नहीं लगा कि वो देखते एक बार में मन आया कि हाँ नहीं ये तोहफा देना चाहिए, उन्हें कुछ भी ऐसा सूटेबल गिफ्ट दिखाई नहीं दिया। फाइनली ही स्पॉटेड A wooden tiger, अचानक से उनकी नज़र जो है वो एक लकड़ी के शेर पे पड़ी। In a toy shop and decided it was the perfect gift. एक लकड़ी की दुकान, एक टॉय की दुकान पर, एक खिलौनों की दुकान पर उन्होंने इसे देखा और तय किया कि यही सबसे उपयुक्त तोहफा राजकुमार के लिए रहेगा। The wooden tiger cost only two annas and a quarter, सवा दो आने का वो तोहफा था। बट the shopkeeper knew, लेकिन शॉपकीपर जो था, दुकानदार जो था, वो जानता था that if he quoted such a low price to the Maharaja he would be punished under the rule of emergency. यानी कि अगर वो राजा को इतनी कम कीमत किसी भी सामान की बताता है तो उसे राजा का अपमान माना जाएगा और उस वजह से राजा उसे दंड देगा। ये बात जो शॉपकीपर है वो पहले से जानता था। So he said your majesty, तो उसने कहा महाराज, this is an extremely rare example of craftsmanship, यानी कि ये हस्तकला का एक बहुत ही असाधारण नमूना है, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है जो आपने अपने हाथ में उठा रखी है। और ऐसे जो खिलौने हैं या इस तरह की जो चीज़ें हैं वो बार-बार नहीं मिलती। अब बार्गेन एट थ्री हंड्रेड रुपीज़, और ये सौदा कितने का है? मात्र तीन सौ रुपये का। यानी कि जहाँ पर सवा दो आने का ऐसा एक लकड़ी का टाइगर था, उसने महाराज के डर में ही उसको तीन सौ रुपये में बेच दिया। वेरी गुड, बहुत अच्छा। Let this be your offering to the crown prince on his birthday. चलिए यही तुम्हारी ऑफरिंग रहने देते हैं क्राउन प्रिंस के लिए उनके बर्थडे पर। Said the king and took it away with him. वो राजा ने ऐसा कहा, उसे उठाकर अपने साथ ले गया। On that day father and son played with that tiny little wooden tiger. पिता और बेटा दोनों उस छोटे से लकड़ी के शेर से खेल रहे थे। It had been curved by an unskilled carpenter. इसके जो कर्व्स थे ना, जहां से मुड़ाव था, वो एक अनस्किल्ड, कोई अनाड़ी नौसिखिया जो कारपेंटर था उसके द्वारा बनाया गया था। इट्स सरफेस वॉज रफ, और इसका जो सतह थी वो भी बहुत ज़्यादा खुरदुरी थी। टाइनी शिल्वर्स यानी पतले फांस, फांस समझते हो, लकड़ी के अंदर छोटी छोटी सी फांस होती है ना, कई बार हाथ में चुभ जाती है, है ना। तो टाइनी शिल्वर्स जो है वुड के स्टूड अप लाइक क्विल्स, वो बिल्कुल पंखों की तरह, कील की तरह बाहर निकले हुए थे ऑल ओवर it, उसके ऊपर पूरे के पूरे, यानी छोटी छोटी जगह अगर आप उस पर हाथ फेरोगे ना तो आपके फांस चुभ जाएगी हाथ में, इस तरह की कंडीशन थी उस टाइगर की। लेकिन फिर भी दोनों बेटा और पिता यानी महाराजा और क्राउन प्रिंस जो है उससे खेल रहे थे।
One of those silver pierced the Maharaja's right hand, और वो जो छोटे छोटे से फांसे निकली हुई थी उसमें से एक फांस निकल के राजा के सीधे हाथ में चुभ गई। He pulled it out with his left hand and continue to play with the prince. उसने अपने लेफ्ट हैंड से उसे बाहर निकाला और फेंक दिया और वापस से प्रिंस के साथ खेलने लगा। The next day, अगले दिन, infection flared in the Maharaja's right hand. महाराजा के सीधे हाथ में, पूरे हाथ में इन्फेक्शन फैल गया। In 4 days it developed into a suppurating sore which spread all over his arm. यानी कि पहले एक दिन तो केवल हथेली हथेली में फैला, 4 दिन के अंदर अंदर पूरे हाथ के अंदर वो फैल गया, जिससे उसके पस उत्पन्न होने लगा और जो घाव है वो बहुत ही और ज़्यादा सौर हो गया और पूरे हाथ पर, पूरे आर्म पर फैल गया। 3 famous surgeons were brought in from Madras. 3 जो बहुत ही फेमस, बहुत ही प्रसिद्ध शल्य चिकित्सक थे। शल्य चिकित्सक मतलब सर्जन का मतलब वो डॉक्टर्स जो ऑपरेशन करने का काम करते हैं, उनको सर्जन कहा जाता है, ठीक है। तो सर्जन जो है, सर्जरी करने वाले जो डॉक्टर्स ऑपरेशन करते हैं, उन्हें बुलाया गया मद्रास से। आफ्टर होल्डिंग अ कंसल्टेशन, काफी विचार विमर्श करने के बाद दे डिसाइडेड टू ऑपरेट। उन्होंने तय किया कि वो राजा का ऑपरेशन करेंगे। The operation took place, operation हुआ। Three, the three surgeon who performed it came out on the of the theatre. और जो 3 सर्जन हैं जिन्होंने उस सर्जरी को परफॉर्म किया था, वो पूरी की पूरी सर्जरी की थी, वो बाहर आते हैं और बाहर आने के बाद वो अनाउंस करते हैं, वो घोषणा करते हैं। मैं चाहता हूं कि मैं उस घोषणा को पढ़ूं, उससे पहले आप एक बार खुद से पढ़िए। The operation was successful, operation सफल रहा। The Maharaja is dead, और महाराजा मर चुके हैं। तो एक, एक, अ, सार्कास्टिक वे के अंदर वहां पर जो सर्जन्स हैं वो उस बात को कहते हैं ऑपरेशन कैसा रहा, बहुत बढ़िया रहा। महाराज बोले वो तो मर गए। <laughs> जैसे आप लोगों के साथ भी अधिकांश होता होगा, है ना। जैसे, अ, कई लोग, कई स्टूडेंट है मेरे, जब मैं उनसे पूछता हूँ एग्जाम कैसा गया, बहुत बढ़िया गया, रिजल्ट आता है फेल। <laughs> तो ये कैसा बढ़िया था, ये कैसा बढ़िया एग्जाम जाता है जिसमें रिजल्ट आता है फेल का। <laughs> बोले सर एग्जाम तो अच्छा जाता है, पता नहीं कोई रिजल्ट अच्छा नहीं आता। तो वही यहाँ महाराजा के साथ हुआ कि the operation was successful and the Maharaja is dead, महाराजा मर चुके हैं। In this manner the 100 tiger took its final revenge upon The_Tiger_King. और इस तरीके से जो 100वां शेर था उसने फाइनल रिवेंज, यानी कि 100 शेरों को मारने का जो रिवेंज था, वो बदला था, वो महाराजा से ले लिया। और ये 100वां शेर कौन सा था?
लकड़ी का शेर, जिसने ये रिवेंज महाराजा से लिया। तो ये एक अच्छी स्टोरी है, हंसी मजाक के हिसाब से पढ़ने के लिए बहुत अच्छी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये एक सीरियस मैसेज भी कन्वे करती है। जो इकोलॉजिकल डिसबैलेंस जो हो रहा है उसके बारे में ये कहीं ना कहीं बताती है। तो हमें चाहे पेड़ पौधे हों, चाहे जीव जंतु हो, चाहे मनुष्य हो, चाहे पहाड़ नदियाँ हों, सबके बीच में एक बैलेंस बनाकर रखना ज़रूरी है ताकि हम और हमारे आने वाली जो पीढ़ियां हैं वो एक अच्छी लाइफ स्पेंड कर सकें ऑन द अर्थ। ठीक है guys, so thank you very much. आप लोगों ने बहुत पेशेंस के साथ में इस स्टोरी को सुना। आई होप आप लोगों ने एंजॉय किया होगा मेरे साथ इस स्टोरी को। मैं जितनी बार इस स्टोरी को पढ़ता हूँ मैं उतनी बार फुल्ली एंजॉय करता हूँ इसे। तो आई होप आप लोगों ने भी मेरे साथ इसे एंजॉय किया होगा। Thank you very much. Kindly keep listening, learning and sharing us. Thank you very much. Take care of yourself till the next time and I will see you soon. Bye.